Hey guys, welcome to this tutorial. This is Rupak and यहाँ पर हम बात करने वाले हैं Biodiversity एंड इट्स Conservation के बारे में। बहुत ही सिग्निफिकेंट टॉपिक है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से अगर बात करें तो बहुत सारा क्वेश्चन आपको यहाँ से मिल सकता है। हर साल आप यहाँ से कुछ significant amount of question expect कर सकते हैं। सो बहुत कुछ यहाँ पे आपको मैं बताऊंगा डिटेल में। But then before begin, please don't forget to subscribe to GS with Rupak and hit that bell icon. Now सबसे पहले कुछ बेसिक कंसेप्ट्स मैं आपको बताता हूँ। जो Biodiversity है इसका मतलब क्या है, कैसे हम इसको डिफाइन कर सकते हैं। So biodiversity basically it is the total variety of living organism living in a particular area at a particular period of time. एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड में एक एरिया में कितने वैरायटी ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म हमको मिल रहे हैं, इसको हम कहते हैं Biodiversity. इसको हम तीन कैटेगरी में क्लासीफाई कर सकते हैं, genetic diversity, then species and ecological diversity. Genetic diversity का मतलब है जब एक स्पीशीज में हम अलग-अलग वैरायटीज़ को स्टडी करते हैं जेनेटिक लेवल में, तो उसको हम कहते हैं जेनेटिक Diversity. इसका मतलब क्या है, मान लीजिए एग्जांपल के तौर पे राइस जो है, दिस इज वन स्पीशीज, लेकिन within the, within the same species हमको हज़ारों अलग-अलग वैरायटीज़ के राइस मिल जाते हैं। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि हालांकि एक ही स्पीशीज़ है लेकिन जेनेटिक लेवल में इनमें जो वेरिएशन ये काफ़ी ज़्यादा है। सो विद इन वन स्पीशीज़ जो जेनेटिक लेवल में वेरिएशन मिलता है इसको हम कहते हैं जेनेटिक Diversity. नेक्स्ट जो स्पीशीज़ Diversity है, अगर हम एक इकोसिस्टम को स्टडी करते हैं, मान लीजिए एक पॉन्ड है, यहाँ पर हमको कितने अलग-अलग स्पीशीज़ मिलेंगे। मान लीजिए पॉन्ड है, यहाँ पर हमको एम्फीबियंस मिल जाएंगे, मेंढक वगैरह, then reptile सांप वगैरह मिल जाएगा, इंसेक्ट मिलेंगे हमको, fishes and of course aquatic plants, algae. So कितने सारे स्पीशीज़ अलग-अलग मिल रहे हैं एक इकोसिस्टम में, इसको हम कहते हैं species diversity. Then ecological diversity क्या होता है, जब हम एक बड़ा एरिया कंसिडर करते हैं, मान लीजिए काजीरंगा नेशनल पार्क है, यहाँ पर हमको कितने अलग-अलग इकोसिस्टम मिल रहे हैं, जो इकोलॉजिकल वेरिए वेराइटीज हमको मिल रहे हैं। एग्जाम्पल काजीरंगा में आपको पॉन्ड इकोसिस्टम मिलेगा, आपको मिल जाएंगे मर्शेस, वेटलैंड्स आपको मिल जाएगा, फॉरेस्ट इकोसिस्टम आपको मिलेगा, grassland ecosystem. So within one geographical area हमको कितने अलग-अलग इकोलॉजिकल वैरायटी मिल रहा है, इसको हम कहते हैं ecological diversity. So basically these are the three headings जिसके अंडर हम बायोलॉजिकल Diversity को स्टडी कर सकते हैं। नाउ ग्लोबली अगर बात करें, जो Biodiversity है ये यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है, हर जगह पे आपको सेम अमाउंट ऑफ Biodiversity मिलेगा नहीं। सो ग्लोब में ये किस तरह से वेरी होता है, देखिए जैसे हम बात करते हैं जो इक्वेटोरियल बेल्ट है, यहाँ पर मैक्सिमम अमाउंट ऑफ Biodiversity मिलता है। एंड जैसे जैसे हम north pole and south pole की तरफ मूव करते हैं, हमारा जो Biodiversity है ये कम होता जाता है। अब ऐसा क्यों है? बहुत ही सिंपल सा रीज़न है। देखिए Biodiversity डिपेंड करता है कुछ फैक्टर्स के ऊपर, एंड these factors जैसे कि मान लीजिए सनलाइट कितना मिल रहा है, रेनफॉल प्रॉपरली है कि नहीं, ऑप्टिमम टेम्परेचर है कि नहीं, sufficient amount of photo period यहाँ पे मिल रहा है कि नहीं। फोटो पीरियड का मतलब है 24 घंटे में आपका कितना ड्यूरेशन का सनलाइट यहाँ पे अवेलेबल है। So this is photo period. अगर ये सारे, अ, जो फैक्टर्स है ये प्रॉपरली मिल रहा है तो आपका Biodiversity रीच होगा। अब ये सारे फैक्टर आपको प्रॉपरली मिलते हैं इक्वेटोरियल बेल्ट में, एंड जैसे जैसे हम नॉर्थ एंड साउथ को मूव करते हैं हमारा जो ये प्रॉपर्टीज ये कम होते जाते हैं। जैसे कि आपको पता है जो साउथ एंड Southern and northern pole है, यहाँ पर आपका प्रॉपर सनलाइट होता नहीं है। रेनफॉल जो ये कुछ हम बोल नहीं सकते, सिग्निफिकेंट अमाउंट ऑफ रेनफॉल यहाँ पे होता नहीं है, स्नो कवर्ड होता है। एंड ऑफ कोर्स जो फोटो पीरियड है ये काफ़ी कम होता है। आपको पता है पोलर एरिया में six month day and then six month night का आपका गुजरता है। सो ऐसे में जो स्पीशीज़ रिचनेस है आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं यहाँ पर मिनिमम होगा। सो जैसे जैसे हम पोल की तरफ मूव करेंगे हमारा जो स्पीशीज़ रिचनेस है, Biodiversity, ये कम होता जाता है। ना ये तो हो गया ग्लोबली। अगर हम एक पर्टिकुलर एरिया का बात करें तो यहाँ पर किस तरह से Biodiversity वेरी होता है, ये फर्स्ट टाइम एक्सप्लेन किया था एक जर्मन नेचुरलिस्ट ने, अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट। इन्होंने स्टडी किया था साउथ अमेरिकन जंगल में एंड इन्होंने कहा कि जैसे जैसे एरिया बढ़ता जाता है, एरिया छोटे एरिया में आपको कम Biodiversity मिलेंगे, जैसे जैसे एरिया बढ़ता जाएगा आपका Biodiversity वैसे वैसे बढ़ता जाएगा एक पर्टिकुलर लिमिट तक। इसके बाद जो Biodiversity है ये सिग्निफिकेंट अमाउंट में बढ़ेगा नहीं, स्टडी हो जाएगा, या फिर हम कह सकते हैं कि ये लगभग कांस्टेंट हो जाएगा। So this is the explanation which Alexander von Humboldt had given regarding species area relationship. And अगर हम इसको ग्राफ में प्लॉट करते हैं तो हमको एक ग्राफ मिलता है जिसको हम कहते हैं रेक्टेंगुलर हाइपरबोला शेप का ग्राफ। इसको मैं यहाँ पे एक्सप्लेन करता हूँ। अगर हम यहाँ पर इस एक्सिस, एक्सिस में अगर हम एरिया कंसिडर करते हैं, यहाँ पर हम स्पीशीज रिचनेस कंसिडर करते हैं, तो ये कहते हैं कि पहले तो जो स्पीशीज रिचनेस है एरिया के साथ साथ ये बढ़ता जाएगा एक लिमिट तक, इसके बाद ये लगभग कांस्टेंट हो जाएगा। So this graph it becomes और रेक्टेंगुलर हाइपरबोला। अब देखिए दिस इज द ग्राफ, ये कह रहे हैं it is rectangular hyperbola, the shape of the graph. एक मार्क का सवाल, क्या शेप मिलता है। अब, अब इसको जब हम इक्वेशन में कन्वर्ट करते हैं तो हमारा इक्वेशन हो जाता है लॉग स्केल में, it becomes log S equal to log C plus Z log A. अब इसका डेराइवेशन आपको नहीं चाहिए, एग्जाम में आपको बस इक्वेशन पूछेंगे कि कौन सा इक्वेशन है स्पीशीज एरिया रिलेशनशिप के लिए। यहाँ पर इसको मैं थोड़ा समझाने की कोशिश करता हूँ, ये होता कैसे है। देखिए हम कह रहे हैं कि जो एग्जैक्टली जो अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट है ये कह रहे हैं कि जो स्पीशीज़ है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है टू एरिया। अब इसको अगर हम कन्वर्ट करते हैं, क्योंकि ये एक एक्सपोनेंशियल ग्रोथ शो कर रहा है इनिशियल स्टेज में, तो हम इसको कह सकते हैं एस जो है ये एक्सपोनेंशियली ग्रो कर रहा है। So we can give it as C A power Z. यहाँ पे जेड का मतलब है the slope of the graph which you know denotes the coefficient of regression. अब यहाँ पर ये इक्वेशन बेसिकली आया कहाँ से है, देखिए आप अगर एक्सपोनेंशियल ग्रोथ कर्व का इक्वेशन आपको पता है y equal to A B power A X power B, तो ये जो इक्वेशन है ये इक्वेशन आपका देता है एक एक्सपोनेंशियल ग्रोथ कर्व के लिए। So this equation becomes C S equal to C A power Z. अब इसको अगर हम लॉग स्केल में कन्वर्ट करते हैं तो यहाँ पर इसको हम लिखते हैं दोनों साइड में लॉग लेके, log S equal to log C plus Z पहले आ जाएगा, जेड लॉग ए।
सो, ये हो जाता है आपका equation. So this is the equation for species area relationship, जो कि इन्होंने, आ, एक डिराइवेशन के जरिए इन्होंने एक्सप्रेस किया था। Log S equal to log C plus Z log A. यहाँ पर एस का मतलब है species richness, Z is the slope of the line जिसको कोएफिशिएंट ऑफ रिग्रेशन कहा जाता है, and then A is the area and C is the Y interceptor. Now इसके बाद ये तो हो गया Biodiversity किस तरह से वेरी करता है। Now importance क्या है Biodiversity का, why it is significant. Well देखिए Biodiversity जो है ये हमारे डे टू डे लाइफ में काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। इसके अलावा जो अर्थ है स्टेबल इकोसिस्टम मेंटेन करने के लिए काफ़ी सिग्निफिकेंट रोल प्ले करता है Biodiversity. इसको मैं अगर सिंपल लैंग्वेज में एक्सप्लेन करूँ, एक जंगल में अगर आपको, अ, आप जो है यहाँ पर, अ, जो टाइगर है इनका पॉपुलेशन को, I mean, अ, अगर जो हिरन है इनका पॉपुलेशन को अगर आप कम कर देते हो तो आपका जो टाइगर है इनका पॉपुलेशन भी अपने आप कम हो जाएगा। सो यहाँ पर मैं बेसिकली कहना ये चाह रहा हूँ कि जो ऑर्गेनिजम्स है ये आपस में जुड़े हुए हैं through a process of food chain and biogeochemical cycle, and इनको स्टेबल बनाए रखने के लिए जो Biodiversity है काफ़ी सिग्निफिकेंट रोल प्ले करता है। तो ओवरऑल मैंने यहाँ पर पांच हेडिंग में डिस्कस कर रखा है जो Biodiversity के सिग्निफिकेंस को। सबसे पहला डोमेस्टिक यूज, ऑफकोर्स इंसान जो है डे टू डे लाइफ में काफ़ी ज़्यादा यूज़ करता है बायोलॉजिकल जो Diversity है, जो स्पीशीज़ Diversity है, इनको in the form of food, fuel and fodder, जैसे फॉर डोमेस्टिकेटेड एनिमल। सो यहाँ पर ये यूज़ होता है। मेडिसिनल यूज़ काफ़ी ज़्यादा है। आपको पता होगा इंडिया में जो आयुर्वेदा है ये डे-, ये डेवलप हुआ था एंशियंट पीरियड में। सो एंशियंट पीरियड से ही हम जो, अ, बायोलॉजिकल Diversity है इन पे काफ़ी ज़्यादा डिपेंडेंट है। आपको पता होगा चारक संहिता जो सेकेंड सेंचुरी, अ, बीसी से ये, अ, इसको बनाना स्टार्ट किया गया था एंड लगभग ये सेकेंड सेंचुरी सीई तक ये बनता आया है एंड काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे इंफॉर्मेशन मिलता है हमको आयुर्वेदा के बारे में। यहाँ पर प्लांट, एनिमल, फंगस इनको यूज़ किया जाता है for treatment of different kinds of diseases. And आपको पता होगा बहुत सारे ऐसे मेडिसिनल प्लांट्स है जैसे कि तुलसी, नीम, Himalayan Viagra जो कि यूज़ होता है for treatment of different kinds of diseases. यहाँ पर जो Himalayan Viagra है इस पर मैंने एक सेपरेट वीडियो कवर कर रखा है, डिस्क्रिप्शन में मैंने अपना लिंक शेयर कर रखा है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है इन आयुर्वेदा। इसका जो सिग्निफिकेंस है आप समझ सकते हैं, इसका कॉस्ट पड़ता है करीब करीब 20 लाख रुपीस पर किलोग्राम। सो यहाँ से आप समझ सकते हैं इसका सिग्निफिकेंस कितना ज़्यादा है। वेल, यहाँ पर, अ, एक एक्स्ट्रा पॉइंट मैंने ऐड कर रखा है for your general knowledge. Dhanvantari जो कि हिंदू माइथोलॉजिकल गॉड है, अ, जो, अ, भगवत पुराण है, यहाँ पर इनके बारे में मेंशन किया गया था एंड कहा जाता है कि ये इंडियन आयुर्वेदा का फादर माना जाता है इनको। सो एक सिग्निफिकेंट, अ, आप कह सकते हैं हमारा जो कल्चर है, कल्चर के साथ काफ़ी ज़्यादा लिंक्ड है हमारा Biodiversity. Then industrial use, बहुत सारे रॉ मटेरियल प्रोवाइड करता है बायोडाइवर, जो इंडस्ट्रियल रॉ मटेरियल हमको मिलता है Biodiversity से। एग्जाम्पल के तौर पे साल, टीक जो है ये बेसिकली लंबरिंग इंडस्ट्री में यूज़ होता है। And of course you know honey that is obtain from honey bee, ये क्रूशियल है फॉर मेनी रूरल इंडस्ट्रीज। जो स्मॉल स्केल इंडस्ट्री है यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा यूज़ होता है। एंड ऑफकोर्स हनी जो है इसका काफ़ी ज़्यादा मेडिसिनल यूज़ भी है। Then tourism, biological diversity जो है ये टूरिज्म को प्रमोट करता है एंड ऑफकोर्स इससे जो रेवेन्यू आता है ये यूज़ होता है for upliftment of that particular area. जो लोकल कम्युनिटीज़ है इनको काफ़ी ज़्यादा मदद मिलता है out of those revenues. And ecological balance, of course जैसे कि मैंने बताया है जो बायोटिक एंड एबायोटिक कंपोनेंट्स है, ये कंपोनेंट होगा, कंपोनेंट जो है ये आपस में जुड़े हुए होते हैं एंड इनका जो बैलेंस बना होता है ये Biodiversity एक स्टेबल बैलेंस बना के चलता है। So these are the five important aspects of biodiversity. Now what is, what are the threats to biodiversity? Biodiversity हम यूटिलाइज करते हैं तो जब हम किसी भी चीज़ को यूटिलाइज करते हैं अब इसमें थ्रेट अराइज होने के चांसेस ऑफकोर्स रहते हैं। So what are the threats? यहाँ पर मैंने अलग-अलग छः एग्जाम्पल दे रखा है। एक है Climate change, आपको पता है climate change it is a reality and जैसा जैसे Climate change हो रहा है Biodiversity जो है ये खतरे में आ रहा है क्योंकि बहुत सारे species of plant and animal है ये ऑलरेडी एक्सटिंक्शन में जा चुके हैं एंड जा रहे हैं। सो इंक्रीजिंग टेम्परेचर एंड जो मेजर जो you know extreme events like, uh, forest fire है या फिर फ्लड है, इसके चलते जो Biodiversity है काफ़ी हद तक डैमेज होता है। हैबिटेट लॉस एंड डिग्रेडेशन, अब एक्सेसिव जब हम किसी चीज़ को यूज़ करते हैं ओवर ग्रेजिंग या फिर ओवर यूटिलाइजेशन, इससे हैबिटेट लॉस होता है। एंड ऑफकोर्स आपको पता है, एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको बता सकता हूँ, अगर एक जंगल है, यहाँ से हम बहुत ज़्यादा स्पीशीज़ जो है प्लांट वैरायटी है इसको हम you know extract कर रहे हैं, तो यहाँ पे जो एनिमल वैरायटी है ये भी काफ़ी हद तक अफेक्टेड होंगे एंड इस एरिया का जो Diversity ये कम हो जाएगा। Then pollution, of course you know different kinds of pollution जो है ये इनडायरेक्टली Climate change, ये डायरेक्टली Climate change में इंपैक्ट करता है and of course it leads to biological loss. Then invasive species, alien species भी कहा जाता है इनको। अब एलियन स्पीशीज या इन्वेजिव स्पीशीज होते क्या है? मान लीजिए दो एरिया में कंसिडर करता हूँ, यहाँ पर एक टाइप का स्पीशीज मिलता है, यहाँ पर दूसरे टाइप का स्पीशीज मिलता है। So species B is alien to this particular area and species A is alien for this particular area. अब यहाँ पर क्या होता है, मान लीजिए जो स्पीशीज बी है इसको अगर किसी तरीके से इस एरिया में इंट्रोड्यूस किया जाता है एंड ये यहाँ पर डोमिनेट करता है, तो पर्टिकुलरली ये क्या करता है, जो ए का ओरिजिनल स्पीशीज है इनको एलिमिनेट करने लगते हैं एंड बी आके यहाँ पर डोमिनेट करता है। अब ये जो मैंने अभी कहा इसका एग्जाम्पल आप समझ सकते हैं, जो वाटर फर्न होता है, वाटर फर्न जो है किसी तालाब में आप देखते हैं जब ये तालाब में ग्रो करने लगता है तो दूसरे जो स्पीशीज़ है इनको ग्रो होने देता नहीं है। ये एक टाइप का इन्वेजिव स्पीशीज़ है, इसको कहा जाता है it is a terror of Bengal. अब ये जहाँ पर ग्रो होता है तो वहाँ पर दूसरा कोई स्पीशीज़ ग्रो नहीं होता है। सो बेसिकली ये स्पीशीज़ Diversity जो इसको कम कर देता है। तो इन्वेजिव स्पीशीज़, मैं चाहता हूँ आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताएँ कि इन्वेजिव स्पीशीज़ का कुछ एग्जाम्पल्स, आप दो तीन एग्जाम्पल मुझे कमेंट सेक्शन में बताएँ। And yes, it is very important from exam point of view. आपको एक मार्क के लिए पूछेंगे, दो एग्जाम्पल बताइए इन्वेजिव स्पीशीज़ का। Then over exploitation, जैसे कि मैंने ऑलरेडी कहा है, it leads to habitat destruction and loss and other threats, जैसे कि एपिडेमिक, होते हैं या फिर जो डिजीज़ होते हैं अलग अलग टाइप के आपका वायरल या फिर बैक्टीरियल डिजीज़ होते हैं, इससे जो स्पीशीज़ वैरायटी है इसको काफ़ी ज़्यादा थ्रेट फेस करना पड़ता है। So these are the threats of you know biological diversity. आप इनको पॉइंट वाइज इस तरह से लिख सकते हैं। Then conservation, now ये तो हो गए थ्रेट, अब इनको हम कंजर्व कैसे कर सकते हैं, how to save our biodiversity, क्योंकि जो सिग्निफिकेंट यूज है Biodiversity का हमको ऑलरेडी पता है, अब थ्रेट भी हमको पता है, हम इनको कंजर्व कैसे कर सकते हैं। वेल देखिए, conservation के लिए दो टेक्निक हम यूज़ करते हैं, एक तो है इन सिटू conservation, एक है एक्स सिटू conservation. इन सिटू का मतलब है जब हम किसी स्पीशीज़ को एक अपने ही नेचुरल एरिया में you know conserve करते हैं तो हम इसको कहते हैं इन सिटू conservation. अब एग्जाम्पल के तौर पे जब हम एक टाइगर को उसी का जो नेचुरल हैबिटेट है जो कि जंगल, जंगल में हम कंजर्व कर रहे हैं तो हम इसको कहेंगे इन सिटू conservation. एक्सिटू का मतलब है जब हम किसी स्पीशीज़ को अपने नेचुरल हैबिटेट से बाहर कंजर्व करते हैं, जैसे कि जू, अब टाइगर को आप जू में उठा के लाइए, अब वहाँ पे इसको कंजर्व कीजिए तो इसको हम कहेंगे एक्सिटू। सो इन सिटू का मतलब है विद इन नेचुरल हैबिटेट जो हम कंजर्व करते हैं इन सिटू। एक्सिटू का मतलब है outside its natural habitat. So ये हो जाता है in situ and ex situ conservation. In situ का एग्जाम्पल हम आ, बता सकते हैं यहाँ पर national park, wild life sanctuaries है, बायोस्फीयर रिजर्व है, सेक्रेड ग्रुप्स है। इनके बारे में मैं अलग से अब मेरा जो नेक्स्ट वीडियो है यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा इनके बारे में डिटेल में। जो बायोस्फीयर रिजर्व है ये टेरेस्ट्रियल हो सकता है, मेरीन बायोस्फीयर रिजर्व हो सकता है। एक्सिटू conservation जो है ये बेसिकली हो सकता है आपका जीन बैंक हो सकता है, सीड बैंक हो सकता है, बॉटनिकल गार्डन हो सकता है। सो, इनके ज़रिए हम एक्सिटू conservation, अब सीड बैंक में ऑब्वियसली हम सीड को स्टोर करते हैं, जीन बैंक में हम जीन को स्टोर करते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको बता सकता हूँ एक टेक्निक है क्रायो प्रिजर्वेशन का। क्रायो प्रिजर्वेशन में क्या करते हैं हम बेसिकली, मान लीजिए कोई स्पीशीज़ है ये अभी मर चुका है, लेकिन इसका जो जीन है इसको हम एक्सट्रैक्ट करके स्टोर कर सकते हैं in in an you know extremely cold medium. Basically हम लिक्विड नाइट्रोजन को यूज़ करते हैं जिसका टेम्परेचर माइनस वन नाइन्टी सिक्स से माइनस टू हंड्रेड एंड टेन degree Celsius तक होता है। सो इतने कम टेम्परेचर में हम जेनेटिक मटेरियल को स्टोर कर सकते हैं एंड इस टेक्निक को हम कहते हैं cryo preservation. Very important from you know for one mark question. So gene bank हो गया, सीड बैंक में हम सीड को स्टोर करते हैं, बोटेनिकल गार्डन जहाँ पे हम हर्बेरियम शीट वगैरह स्टोर करते हैं, and of course you know zoo जहाँ पर हम एनिमल्स को you know protect करके रखते हैं। And these are the techniques of ex situ conservation. National park, biosphere reserve, जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज है ये बेसिकली नेचुरल हैबिटेट होते हैं जहाँ पर हम नेचुरली ऑर्गेनिजम्स को उन्हीं के हैबिटेट में कंजर्व करते हैं। इनके बारे में मैं अब मेरे अगले वीडियो में लेके आऊँगा, तो डिस्कस करेंगे उस वीडियो में। अब इसके अलावा बहुत सारे इंटरनेशनल फोरम भी है, फॉर एग्जांपल बहुत सारे कन्वेंशन है, कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल Diversity, अब इनके ज़रिए भी हम कंजर्व कर सकते हैं बायोलॉजिकल Diversity को, Biodiversity को। सो इसके बारे में भी मैं बताऊंगा आपको मेरे नेक्स्ट वीडियो में। So this is, these are the you know broad categories जिसके अंडर हम बायोलॉजिकल Diversity को कंजर्व कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने डेफिनेशन दे रखा है ऑफ this terminologies. सो इस वीडियो में बस इतना ही। I hope ये आपको समझ में आया होगा। Thanks for listening and, uh, as always God bless you all.